तो हम बात कर रहे थे कुंभ लगन के विभिन्न भावों में जब Rahu स्थित हो तो Rahu की महादशा आने पर आपको किस प्रकार के रिजल्ट मिल सकते हैं। इस वीडियो में बात कर रहे हैं अगर आपका कुंभ लगन हो और Rahu पंचम भाव में मिथुन राशि में स्थित हो तो ऐसे में Rahu की महादशा आने पर किस प्रकार के रिजल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। देखिए, Rahu अगर पंचम में है तो यहाँ पे आपको शनि और बुध दोनों को देखना पड़ेगा। अगर शनि और बुध दोनों ही अच्छी स्थिति में हैं तो निश्चित ही ऐसा Rahu आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देगा। फिर आपको ये देखना है कि Rahu के साथ क्या शुक्र या बुध का कोई संबंध है या शनि का कोई संबंध है, तो ये भी आपको चेक करना पड़ेगा। देखिए, पंचम भाव में जब भी Rahu आते हैं मिथुन राशि में, ये Rahu उच्च के Rahu हैं। ऐसा Rahu आपको काफ़ी क्लेवर बनाएगा बातचीत करने में, निर्णय लेने में, कोई रणनीति बनाने में, कुछ नया एनालिसिस, कुछ नया सोचने में, और एक अलग ही प्रकार की थिंकिंग और मेंटलिटी आपकी रहेगी। हर बात में कुछ नया स्पेशल खोज लेने की क्षमता, हर बात में बहुत ज़्यादा लॉजिक देने की क्षमता आप में रहेगी। तो एक अच्छा डीप एनालिसिस करना, एक अच्छा निर्णय लेना और पैसे कमाने या कोई भी समस्या के समाधान के लिए ट्रिक्स ढूंढने में आप माहिर होंगे। ऐसा Rahu आपको अक्सर सडन गेन देता है, धन से संबंधित फायदे काफ़ी ज़्यादा देता है। पंचम भाव में Rahu हो तो आपकी क्रिएटिविटी को बढ़ाता है, साथ ही आपकी जो मेंटलिटी है उसको स्ट्रांग बनाता है हमेशा। तो ऐसे में आप कोई भी प्रॉब्लम जब आपकी लाइफ में आ जाती है, भले ही वो आपके प्रोफेशन से रिलेटेड है, चाहे धन से रिलेटेड है, आ, कोई भी दिक्कत है आपको, वहाँ पे आप अपने डिसीजन की वजह से, आप अपने माइंड की वजह से वहाँ पर विजयी होते हैं। वहाँ पर आप प्रॉब्लम को बहुत जल्दी सॉल्व कर देते हैं। इवन ऐसा Rahu हो तो जातक दूसरों के लिए भी बहुत जल्दी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देगा। पंचम भाव का Rahu ज़्यादा टॉकेटिव बनाता है, बट जातक बहुत ज़्यादा फालतू बातें नहीं करेगा और वो एक अच्छा बिजनेस माइंडेड पर्सन हो सकता है। उसको बिजनेस करने की स्किल्स पता रहेंगी, उसको हमेशा कुछ नया खोजना, हमेशा कुछ नया सीखने की प्रवृत्ति रहेगी। बट अगर आप एक स्टूडेंट लाइफ में हैं, अगर आप एक एक स्टूडेंट लाइफ में जी रहे हैं, तो यहाँ पे इस बात की संभावना काफ़ी ज़्यादा कम है कि आपको वो स्टेबिलिटी देगा आपकी एजुकेशन में। लेकिन आप अपना कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं या आप स्पेशली कुछ अपने अंदर कुछ क्रिएटिव स्किल्स डेवलप करना चाह रहे हैं, तो ऐसे में Rahu ज़्यादा सपोर्ट करेगा आपको। फिर यहाँ अगर शुक्र का संबंध या बुध का संबंध Rahu से हो तो आपको ज़्यादा टैलेंट मिलेगा Rahu के द्वारा, और Rahu की दशा में आप उसका बेहतर उपयोग भी कर पाएंगे। साथ ही Rahu पंचम भाव में है तो माइंड से काफ़ी सक्रिय बनाता है, वाणी से काफ़ी सक्रिय बनाता है। आप अपनी जो मेंटलिटी है, अपने जो थिंकिंग की जो क्षमता है, उसका प्रभाव दूसरों पर बहुत जल्दी छोड़ देते हैं।
ऐसे में आप किसी ग्रुप को बहुत अच्छे से लीड कर सकते हैं, आप बहुत लोगों को गाइड कर सकते हैं, बट मोस्टली ऐसा Rahu आपको सेल्फिश भी बनाएगा। काफ़ी बार आपको पैसा कहाँ से कमाना है, कैसे कमाना है, किसको कौन सी बात बोलनी है, कब कहाँ कैसे बोलनी है, ये सब आपको Rahu सिखाता है। पंचम भाव में Rahu है तो यहाँ आपको संतान को लेके दिक्कतें अवश्य दे सकता है अगर किसी को मिड एज में ऐसी दशा आती हो। अब इसका भी असर पड़ेगा कि आपको Rahu की दशा कौन से पीरियड में आ रही है। जैसे हो सकता है किसी को बहुत ही ओल्ड एज में ये दशा आ रही हो, किसी को बहुत शुरुआती समय में ऐसी दशा आ रही हो, या किसी जातक को मिड एज में भी ऐसी दशा आ रही हो। तो हम इनके बारे में भी थोड़ी सी चर्चा यहाँ कर लेते हैं। जैसे देखिए, अगर किसी जातक को बहुत ही शुरुआती समय में जब आप एक स्टूडेंट के रूप में होते हैं उस समय अगर ऐसी दशा आ जाती है तो आप इस दशा का बेहतर उपयोग नहीं कर पाते। यहाँ पे आपको काफ़ी सारी समस्याएं, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलेंगी। आप अपने स्टडी के करियर को आगे नहीं बढ़ा पाते, इवन आप अपने लिए सही करियर चुन ही नहीं पाते। तो यहाँ पे एक दिक्कत मेजर ये आती है। फिर आप कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे। बार बार आपको कोई ऐसा विषय चाहिएगा या कोई ऐसा चीज़ चाहिएगा जहाँ पे कुछ एनालिसिस करना हो, जहाँ पे माइंड को कोई ना कोई ऐसी सामग्री चाहिए काम करने के लिए जो माइंड को एकदम संतुष्ट कर सके और माइंड को बेहतर तरीके से आप उपयोग कर सकें जिसमें। तो Rahu यहाँ पर आपके लिए एक अच्छी क्षमता डेवलप करके लेके आता है और ऐसा Rahu आपको एंटरटेनमेंट में काफ़ी फ़ायदा दे सकता है। एंटरटेनमेंट या आपको क्रिएटिविटी या आपको फैशन डिजाइनिंग वगैरह इस प्रकार की चीज़ों में भी, साथ ही कम्युनिकेशन, क्योंकि अब ये तीन नंबर साइन है तो ये कालपुरुष के हिसाब से तीसरे घर की राशि है। ऐसे में आपके कम्युनिकेशन, आपके बातचीत करने के तरीके, आपके चीज़ों को एक्सप्लेन करने के तरीके, सोचने समझने निर्णय लेने की प्रक्रिया के जो तरीके हैं आपके, उनके ऊपर इस Rahu की दशा में बहुत गहरा इफेक्ट पड़ेगा। Rahu यहाँ है तो आपको शेयर बाजार, लॉटरी, जुआ, सट्टा, इन सब से काफ़ी फ़ायदा दे सकता है। बट ऐसा Rahu आपको अक्सर काफ़ी बार फ़ायदे करवाता है और काफ़ी उतार चढ़ाव भरे इनकम आपको देता है। देखा जाए तो जातक को थोड़ी चिंता अवश्य देगा। हमेशा जातक मेंटली ऑब्सेस्ड रहेगा किसी ना किसी कार्य के लिए। जातक किसी ना किसी कार्य को बहुत स्ट्रांगली करने को देखेगा। तो यहाँ पे एक मजबूत आत्मविश्वास भी देखा जा सकता है ऐसे जातकों में। फिर हम अगर Rahu की दृष्टियों की बात करें तो सबसे पहले Rahu देखते हैं आपके नाइन्थ हाउस को। नाइन्थ हाउस पर जब Rahu यहाँ दृष्टि डालते हैं, ऐसे में यहाँ सात नंबर साइन यानी तुला राशि है। तुला राशि होने की वजह से अगर आपका शुक्र मजबूत स्थिति में है, ऐसा Rahu आपको उच्च अध्ययन के लिए विदेश सेटल कर सकता है, विदेश भेज सकता है या किसी दूसरे राज्य में भेज सकता है। साथ ही आप नई जो कंडीशंस हैं, नई जो परिस्थितियां हैं, नई जो संस्कृति है, उनके साथ बहुत जल्दी आत्मसात कर लेंगे, उनके साथ एडजस्टमेंट आपका बहुत जल्दी हो जाएगा। तो Rahu का नवम भाव को देखा जाना एक बहुत अच्छी स्थिति आपके लिए क्रिएट करता है।
नवम भाव पर जब राहु की दृष्टि पड़ेगी तो पिता के साथ संबंधों को लेकर दिक्कतें आ सकती हैं। पिता के साथ रिलेशनशिप या पिता के साथ आपकी काफ़ी ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो सकती हैं, बट अन्य मामलों में आपको काफ़ी बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। फिर आपको राहु एजुकेशन के मामले में बहुत ज़्यादा लकी भी बनाएगा। इस प्रकार का राहु अक्सर जीवन में बहुत कुछ नया सीखने के लिए प्रेरित करेगा, जीवन में कुछ स्पेशल करने के लिए प्रेरित करेगा। साथ ही आप में एक ऐसी स्ट्रॉन्ग क्षमता, एक ऐसी स्थिति आप में आप में डेवलप कर देगा जहाँ पे आप बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं, अपने लाइफ में बहुत जल्दी सेल्फ डिपेंड हो सकते हैं। ज़्यादातर ऐसे जातकों को काफ़ी ट्रिकी देखा जा सकता है, उनके पास बहुत सारी ट्रिक्स हो सकती हैं किसी भी समस्या को सोल्व करने के लिए। ऐसे जातक टेक्निकल रूप से भी काफ़ी ज़्यादा माहिर हो सकते हैं। और फिर आपका राहु देखता है इलेवेंथ हाउस को। इलेवेंथ हाउस को जब राहु देखेगा, यहाँ Ketu स्थित होते हैं। ऐसे में थोड़ा आपको डर रहेगा यहाँ पर पैसे के लॉस का। अगर आपने किसी को पैसे उधार दे दिए तो हो सकता है दिक्कत आ सकती है। यहाँ पे आपकी जो फ्रेंड सर्कल है, आपका जो नेटवर्क सर्कल है, आपके उतना काम नहीं आने का, बट आपको कुछ हद तक बिजनेस में ज़्यादा सफलता मिल सकती है। साथ ही कभी-कभी जातक अपने पैसे को लेके बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड रहेगा, उसका पैसा काफ़ी बार अटक जाएगा इधर उधर, आप, आपका जो पैसा है उसका लॉस होने का खतरा भी रहेगा। अगर Jupiter बहुत मजबूत स्थिति में है और Jupiter का संबंध अगर इलेवेंथ हाउस से हो तो फिर एक बहुत बेटर स्थिति आपकी फाइनेंशियल कंडीशन को लेकर देखने को मिल सकती है। साथ ही ऐसा जो जातक है वो प्रेजेंट टाइम को ज़्यादा एंजॉय करने को देखेगा और फ्यूचर प्लानिंग काफ़ी कम करेगा धन को लेकर। इसके अलावा जातक सडनली चीज़ों को पाना चाहेगा, बहुत जल्दी चीज़ों को ग्रहण करना चाहेगा, हासिल करना चाहेगा, ये प्रवृत्ति भी आप में देखने को मिलेगी। राहु का इलेवेंथ हाउस को देखा जाना आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा, आपके साथ जो लोग जुड़ते हैं उनके साथ आपका एक बहुत स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप देखने को मिलेगा। ऐसे में यहाँ राहु अगर ज़्यादा मजबूत स्थिति में नहीं है तो आपको कुछ परेशानियाँ आ सकती हैं धन संपत्ति को लेकर और अपने नेटवर्क को लेकर। उसके बाद राहु देखते हैं आपके लगन को। लगन को जब राहु देखेगा तो ऐसा राहु आपको काफ़ी करिश्माई बनाएगा, आपको क्षमताएं बहुत ज़्यादा अच्छी देगा, आपको क्योंकि निर्णय लेने में काफ़ी फास्ट बनाएगा। तो क्योंकि पंचम से संबंध है और पंचम में राहु बैठे ही हैं, ऐसे में आप में ज़्यादा से ज़्यादा स्किल्स डेवलप होंगी और वो स्किल्स वास्तव में आप में नज़र आएंगे। जब आप किसी के साथ बात करेंगे तो आपका बात करने का तरीका नॉर्मल लोगों की तुलना में अलग ही प्रकार का होगा, आपका सोचने समझने का तरीका और माइंड आपका काफ़ी तेज़ चलेगा। माइंड के साथ साथ आपकी जुबान भी काफ़ी तेज़ चलेगी। अब राहु देखिए अगर लगन को देख रहा है तो लगन को राहु जब भी देखे जातक अपने आप को बहुत ज़्यादा स्मार्ट दिखाने की कोशिश करता है, अपने आप को बहुत ज़्यादा धनवान दिखाने की कोशिश करता है, तो थोड़ा सौफ वाली प्रवृत्ति बढ़ जाती है। बट ऐसा जातक कोई भी बिजनेस करे तो एक अच्छे बिजनेसमैन के रूप में उसकी छवि बन सकती है और लोगों को आप काफ़ी क्लेवर, काफ़ी चतुर, चालाक नजर आएंगे।
Rahu यहाँ लगन को देख रहे हैं तो ऐसे में आपकी पर्सनैलिटी पर एक अच्छा प्रभाव डालते Rahu. और बाकी आप ये देख लें कि आपका लगन में कोई और ग्रह बैठा हो तो उसके ऊपर भी Rahu का प्रभाव पड़ेगा, जिस वजह से कुछ रिजल्ट बदल सकते हैं। अब मान लीजिए किसी का अगर Rahu बहुत स्टार्टिंग के समय में आ रहा हो तो उस समय जातक Rahu का उतना बेहतर उपयोग नहीं कर पाता। मिड एज में अगर ऐसी दशा आती हो तो ज़्यादा बेहतर आपको लाभ Rahu दे सकता है। यहाँ पर Rahu ज़्यादातर आपको लेटर एज में भी काफ़ी बेहतर रिजल्ट देता है। धन को लेकर आप लेटर एज में ज़्यादा सतर्क नजर आते हैं, लेकिन मिड एज में किसी की ऐसी दशा हो तो जातक काफ़ी स्पेकुलेटिव नज़र आएगा। तो ये कुछ परिणाम रहेंगे जब भी Rahu की महादशा आपको आ रही हो और Rahu आपके पंचम भाव में स्थित हो।